हेलो बच्चों, मैं नेहा चौधरी स्वागत करती हूँ आपका। देखिए बच्चों, हम लोग यूनिट नंबर नौ उपसहसंयोजन यौगिकों के बारे में पढ़ रहे थे और पिछले वीडियो में हम लोगों ने इनके आईयूपीएसी नामकरण के बारे में पढ़ा और आज हम लोग पढ़ेंगे उपसहसंयोजन यौगिकों में समावेता के बारे में। तो देखिए बच्चों, ध्यान दीजिएगा, उपसहसंयोजन यौगिकों में समावेता। तो देखिए, उपसहसंयोजन यौगिकों में समावेता, देखिए ऐसे दो या दो से अधिक यौगिक जिनके रासायनिक सूत्र यानी अणुसूत्र समान होते हैं परंतु परमाणुओं की व्यवस्था भिन्न होती है, उन्हें एक दूसरे के समावयवी कहते हैं तथा इस गुण को समावयवता कहते हैं। देखिए बच्चों, समावयवता के बारे में हम लोग ग्यारहवीं क्लास में भी पढ़ के आए हुए हैं। भाई समावयवता क्या होती है? दो या दो से अधिक ऐसे यौगिक जिनके की रासायनिक सूत्र यानी जिनके अणुसूत्र तो समान होते हैं लेकिन जिनमें परमाणुओं की व्यवस्था भिन्न भिन्न होती है, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं? समावयवी। और इसे क्या कहा जाता है? इस गुण को, इस गुण को समावयता कहा जाता है। क्लियर है? चलिए आगे देखिए, परमाणुओं की भिन्न व्यवस्थाओं के कारण इनके एक या अधिक भौतिक या रासायनिक गुणों में भिन्नता पाई जाती है। उपसहसंयोजन यौगिकों में दो प्रमुख प्रकार की समावयवताएं होती है जिनको पुनः कई भागों में वर्गीकृत किया जाता है। तो देखिए बच्चों, क्या होता है कि उपसहसंयोजन यौगिकों में दो मुख्य प्रकार की समावयताएं पाई जाती है। तो देखिए, पहली होती है संरचनात्मक समावयता और दूसरी होती है त्रिविम समावयता। और देखिए इन दोनों का ही हम यहाँ पे अध्ययन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे संरचनात्मक समावयता के बारे में। देखिए बच्चों, संरचनात्मक समावेता में यौगिकों में स्थित बंधों में भिन्नता पाई जाती है। देखिए बच्चों, होता क्या है भाई, दो या दो से अधिक ऐसे यौगिक जिनके अणुसूत्र तो क्या होते हैं, समान होते हैं, लेकिन उनकी बंधों की स्थिति में भिन्नता पाई जाती है, तो उन्हें संरचनात्मक समावयवी कहते हैं। और देखिए, अर्थात इनके संरचनात्मक सूत्र भिन्न होते हैं, यानी कहने का मतलब है कि इनके जो संरचनात्मक सूत्र होते हैं वो क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, क्योंकि बंधों की स्थिति भी इनमें क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। क्लियर है? आगे देखिए, संरचनात्मक समावेता को पुनः वर्गीकृत किया जा सकता है। तो देखिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे बंधनी समावेता या बंधन समावेता के बारे में। देखिए, यह समावेता उभयदंती लिगेंड युक्त संकुलों में होती है। देखिए ध्यान दीजिएगा भाई, इस प्रकार की समावेता किन में पाई जाती है, उभयदंती लिगेंड युक्त संकुलों में पाई जाती है तथा इसके बारे में सर्वप्रथम जॉर्ज जॉनसन ने बताया था। जब केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े लिगेंड के दाता परमाणु भिन्न भिन्न होते हैं तो ऐसे यौगिकों को बंधनी समावयवी तथा इस गुण को बंधनी समावयता कहते हैं। देखिए बच्चों, समझने की कोशिश करिए।
कि जब केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े हुए लिगेंड के दाता परमाणु अलग अलग होते हैं तो ऐसे यौगिकों को हम क्या बोलते हैं? बंधनी समावयवी। और इस गुण को क्या कहा जाता है? बंधनी समावयता कहा जाता है। क्लियर है? चलिए आगे देखिए। तो देखिए बच्चों, इन उदाहरणों से इनको समझने की कोशिश करिए। देखिए आपको ये दो उदाहरण दिए गए हैं और इन दोनों उदाहरणों से आप इसको और अच्छे से समझ सकते हैं कि किस प्रकार से बंधनी समावयता पाई जाती है। देखिए समझिए। देखिए आपको ये दो उपसहसंयोजन यौगिक दिए गए हैं। पहला देखिए C O N H three five N O two, ठीक है, ये देखिए संकुल के रूप में है और बाहर है सी एल टू, ठीक है, ये होता है पीला यानी येलो कलर का ये क्या है, कोई उपसहसंयोजन यौगिक है। इस तरीके से देखिए अगर इसकी बात करें तो देखिए C O N H three five O N O, ठीक है, और ये देखिए ये तो हो गया संकुल के रूप में और ये सी एल टू, ये लाल रंग का कोई उपसहसंयोजन यौगिक है। अब देखिए ध्यान से देखिए इन दोनों संकुलों को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए इन दोनों में ही ये क्या है, नाइट्राइड लिगेंड है, दोनों में ही नाइट्राइड लिगेंड है। लेकिन यहाँ पे तो नाइट्राइड लिगेंड इस धातु से नाइट्रोजन की तरफ से जुड़ा हुआ है और इस वाले में यानी इस उपसहसंयोजन यौगिक की बात करें तो इसमें ये नाइट्राइड लिगेंड ऑक्सीजन की तरफ से इस धातु परमाणु से जुड़ा हुआ है, या हम कह सकते हैं धातु आयन से जुड़ा हुआ है। क्लियर है? तो देखा आपने भाई ये जो हमें पता है कि नाइट्राइड लिगेंड क्या होता है, उभयदंतुर लिगेंड होता है। यहाँ पे नाइट्रोजन की तरफ से जुड़ा हुआ है, यहाँ पे ऑक्सीजन की तरफ से जुड़ा हुआ है, यानी यहाँ पे क्या हो गई इन दोनों में बंधनी समावेता, यानी ये दोनों एक दूसरे के क्या हो गए, बंधनी समावयवी। क्लियर है? चलिए आगे देखिए, प्रथम यौगिक का नाइट्राइड लिगेंड, देखिए इस प्रथम यौगिक का नाइट्राइड लिगेंड नाइट्रोजन के द्वारा, देखिए नाइट्रोजन के द्वारा धातु से जुड़ा हुआ है, जबकि द्वितीय यौगिक में यह ऑक्सीजन यानी ओ एन ओ यानी ऑक्सीजन के द्वारा धातु से जुड़ा है। क्लियर है? चलिए अब दूसरा देखिए उपसहसंयोजन समावेता। देखिए बच्चों दूसरी समावेता है उपसहसंयोजन समावेता। देखिए यह समावेता उन संकुलों में होती है जिनमें दो उपसहसंयोजन सत्ता होती है। देखिए ध्यान दीजिए, इस प्रकार की समावेता उन संकुलों में पाई जाती है जिनमें क्या होती है, दो उपसहसंयोजन सत्ता होती है। इसमें धनायनिक एवं ऋणायनिक समन्वयीय सत्ता के मध्य लिगेंडों का अंतर परिवर्तन होता है। देखिए इनमें होता क्या है भाई, धनायनिक और ऋणायनिक जो समन्वयीय सत्ता होती है उनके मध्य लिगेंडों का क्या होता है, अंतर परिवर्तन होता है। तो देखिए समझने की कोशिश करिए, उदाहरण देखिए, देखिए संकुल देखिए, देखिए ये संकुल आपको दिया गया है, ध्यान से देखिए, देखिए संकुल दिया हुआ है, देखिए सी ओ एन एच थ्री और एन एच थ्री के बाहर क्या है सिक्स, यानी एक संकुल तो ये है और ये दूसरा संकुल है, यानी एक उपसहसंयोजन यौगिक है जिसमें धनायन और ऋणायन दोनों ही संकुल के रूप में है। तो देखिए ये तो धनायनिक संकुल हो गया और देखिए ये ऋणायनिक संकुल देखिए सी आर और देखिए ये सी एन सिक्स और ये देखिए संकुल है, ठीक है, ये धनायनिक संकुल हो गया, ये ऋणायनिक संकुल हो गया।
जिसमें यानी इनमें देखिए NH3, यानी जो NH3 है ये तो CO3 प्लस से बंधित है, CO3 प्लस से बंधित है, तथा CN माइनस यानी CN माइनस CR3 प्लस इस CR3 प्लस से बंधित है, ठीक है। जबकि इसके उपसहसंयोजन समावयवी, देखिए इसका उपसहसंयोजन समावयवी ये दिया हुआ है, इसमें ये धनायनिक संकुल है, ये ऋणायनिक संकुल है, यानी C R N H three और ये बाहर है सिक्स, एक तो ये हो गया धनायनिक संकुल, दूसरा देखिए CO ब्रैकेट में सी एन सिक्स, ये हो गया ऋणायनिक संकुल। इनकी बात की जाए तो इसमें NH3, देखिए इसमें N H three C R three plus से तथा C N minus C O three plus से बंधित है। तो देखा आपने भाई इन दोनों में किस प्रकार की समावेता हो गई, उपसहसंयोजन समावेता। भाई इसमें NH3 तो इस सी ओ प्लस थ्री से जुड़ा हुआ है, जबकि इसमें N H three C R three plus से जुड़ा हुआ है। क्लियर है? तो ये आपको उपसहसंयोजन समावेता समझ में आई होगी। चलिए आगे देखिए, तीसरा देखिए आयनन समावेता। देखिए जब किसी संकुल में उपस्थित प्रतिआयन स्वयं एक संभावित लिगेंड हो तथा यह किसी लिगेंड को प्रतिस्थापित करके दूसरा संकुल बनाता है तो प्राप्त संकुल को आयनन समावयवी तथा इस गुण को आयनन समावेता कहते हैं। देखिए तो समझने की कोशिश करिए कि जब किसी संकुल में उपस्थित प्रतिआयन, देखिए प्रतिआयन स्वयं एक संभावित लिगेंड हो, यानी प्रतिआयन खुद भी लिगेंड हो, लिगेंड की भांति व्यवहार करता हो और किसी लिगेंड को प्रतिस्थापित करके अगर दूसरा संकुल बना लेता है तो इस प्रकार के जो समावयवी होते हैं वो आयनन समावयवी होते हैं और ऐसी समावेता को आयनन समावेता कहा जाता है। देखिए आगे देखिए, इन समावयवियों के आयनन से भिन्न भिन्न प्रतिआयन प्राप्त होते हैं, अतः इसे आयनन समावेता कहा जाता है। और देखिए उदाहरण देखिए बच्चों, इसके उदाहरण से आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। देखिए आपको ये दो उपसहसंयोजन यौगिक दिए गए हैं, एक ये और दूसरा ये, ठीक है। देखिए ये क्या है संकुल, देखिए इसमें C O N H three, N H three कितने हैं? पांच, फाइव, एस ओ फोर, ये संकुल बंद हो गया और ये क्या है बी आर, ठीक है। एक तो ये दिया गया है और देखिए इसका दूसरा समावयवी देखिए आयनन समावयवी सी ओ, ये N H three five B R, ये देखिए ये संकुल हो गई तो संकुल रूप में है और एस ओ फोर, ठीक है। अब देखिए तो समझने की कोशिश करिए, ये दोनों एक दूसरे के क्या है, आयनन समावयवी है। भाई जब इसका आयनन किया जाएगा तो एक तो ये संकुल तो मिलेगा धनायन के रूप में और बी आर माइनस जो प्रति आयन है वो मिलेगा ऋणायन के रूप में। क्लियर है। लेकिन जब इस संकुल की बात करें, इस दूसरे संकुल की, इसका आयनन किया जाएगा तो ये संकुल तो मिलेगा धनायन के रूप में और S O four two minus जो आयन है वो मिलेगा हमें ऋणायन के रूप में। तो देखा आपने भाई जब इनका आयनन किया तो हमें अलग-अलग प्रतिआयन प्राप्त हुए। तो देखिए फर्स्ट के, यानी इस फर्स्ट के आयनन से बी आर माइनस प्राप्त होता है, यानी बी आर माइनस, जबकि सेकंड के, इस सेकंड के आयनन से S O four two minus प्राप्त होता है। क्लियर है? तो ये चीज आपको और अच्छे से समझ में आई होगी। चलिए आगे देखिए, देखिए दूसरा, देखिए बच्चों दूसरा उदाहरण देखिए। देखिए दूसरे में देखिए आपको ये दो, ये ये दोनों क्या दिए गए हैं, एक दूसरे के आयनन समावयवी दिए गए हैं। देखिए यहाँ पे देखिए संकुल देखिए C O E N two C L two, ये तो संकुल हो गया और बाहर प्रति आयन क्या है एन ओ टू, ठीक है। इसका देखिए आयनन समावयवी देखिए दूसरा संकुल देखिए C O E N two C L N O two, ये संकुल बंद, ये संकुल है, ठीक है, ब्रैकेट बंद, और ये सी एल है। अगर इन दोनों की हम लोग बात करें, देखिए अगर इन दोनों की बात करें तो देखिए इसके आयनन से, इसके आयनन से ये संकुल तो धनायन के रूप में और एन ओ टू माइनस ऋणायन के रूप में प्राप्त होगा, और इस दूसरे वाले का अगर आयनन करें तो ये पूरा तो धनायन के रूप में, ये संकुल धनायन के रूप में और सी एल माइनस हमें ऋणायन के रूप में प्राप्त होगा, ठीक है। तो एक दूसरे के क्या हो गए, आयनन समावयवी हो गए। तो देखिए फर्स्ट के आयनन से, यानी इस पहले के आयनन से एन ओ टू माइनस तथा दूसरे के आयनन से सी एल माइनस प्राप्त होता है, और ये हो गए एक दूसरे के आयनन समावयवी। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे देखिए, चौथा देखिए विलायक योजन समावेता। देखिए बच्चों इस समावेता में एक समावयवी में विलायक अणु धातु आयन से सीधे लिगेंड के रूप में जुड़ा होता है। देखिए समझिए यहाँ पे क्या होता है भाई, ए, इस समावेता में एक समावयवी में जो विलायक अणु होता है वो धातु आयन से सीधे लिगेंड के रूप में जुड़ा होता है, जबकि दूसरे समावयवी में विलायक अणु संकुल के क्रिस्टल जालक में स्वतंत्र रूप में उपस्थित रहता है, अर्थात यह उपसहसंयोजन सत्ता के बाहर होता है, और इसे ही कहा जाता है विलायक योजन समावेता। क्लियर है? तो देखिए आगे देखिए, जब विलायक के रूप में जल होता है, देखिए समझ लीजिए भाई, जब विलायक के रूप में जल को काम में लेते हैं तो इसे हाइड्रेट समावेता कहा जाता है। तो देखिए उदाहरण देखिए, उदाहरण से इसे समझने की कोशिश करिए। देखिए बच्चों ये आपको संकुल दिया गया है, देखिए ये दो है, दो उपसहसंयोजन यौगिक है। ये संकुल देखिए क्या है, C R H two O six, ठीक है, ये संकुल हो गया, और बाहर है सी एल थ्री, ठीक है। ये बैंगनी रंग का होता है ये यौगिक, ये उपसहसंयोजन यौगिक कैसा होता है, बैंगनी कलर का। दूसरा देखिए C R H two O five, देखिए यहाँ पे H two O five C L, ठीक है, सी एल टू, देखिए इस संकुल के बाहर क्या है, C L two dot H two O, ठीक है, ये होता है भूरा हरा। अब देखिए बच्चों दोनों को ध्यान से देखिए, भाई यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे छह के छह जल के अणु, देखिए यानी जो लिगेंड है, जल लिगेंड है, तो छह के छह जो लिगेंड है जल के, वो इस सी आर से सीधे ही जुड़े रहते हैं। क्लियर है? यानी यहाँ पे लिगेंड के रूप में क्या है, छह जल के अणु उपस्थित है। जबकि अगर हम इसकी बात करें तो इसमें देखिए पांच तो जल के अणु और एक क्लोरीन, ये लिगेंड के रूप में उपस्थित है, यानी पांच तो जल, जल के अणु और एक क्लोराइड आयन ये लिगेंड के रूप में उपस्थित है और एक जल का अणु बाहर स्वतंत्र रूप से उपस्थित है। तो ये कैसे समावेता हो गई? हाइड्रेट समावेता या विलायक योजन समावेता। अब यहाँ पे देखिए विलायक क्या है, जल है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, हाइड्रेट समावेता। क्लियर है? इसी तरीके से देखिए दूसरा, देखिए इसका उदाहरण, ये देखिए संकुल के रूप में क्या है, C O N H three, N H three के बाहर ये four H two O C L, ये संकुल हो गया और बाहर सी एल टू। दूसरा देखिए C O N H three four C L two, ठीक है, ये तो संकुल हो गया और इसके बाहर देखिए C L dot H two O. तो इसमें भी देखिए यहाँ पे तो जल का अणु देखिए क्या है, संकुल के अंदर है, यानी सीधे के सीधे इस धातु आयन से जुड़ा हुआ है लिगेंड के रूप में, और यहाँ ये जल का अणु बाहर है। ठीक है, तो ये समझ में आई होगी आपको विलायक योजन समावेता। चलें आगे, चलिए अब देखिए बच्चों, अब हम लोग बात करेंगे त्रिविम समावेता के बारे में। तो देखिए हम लोग संरचनात्मक समावेता के बारे में पढ़ चुके हैं, आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम त्रिविम समावेता के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिए त्रिविम समावयवियों के रासायनिक सूत्र यानी अणुसूत्र तथा रासायनिक बंध समान होते हैं। देखिए बच्चों होता क्या है भाई, जो त्रिविम समावयवी होते हैं उनके रासायनिक सूत्र या रासायनिक बंध तो समान होते हैं, लेकिन त्रिविम में व्यवस्थाएं भिन्न भिन्न होती है, यानी त्रिविम में जो इनकी व्यवस्था होती है बंधों की वो अलग अलग होती है। और देखिए त्रिविम समावेता को पुनः दो भागों में वर्गीकृत किया जाता है। पहला देखिए ज्यामितीय समावेता और दूसरा देखिए ध्रुवण यानी प्रकाशिक समावेता। कहने का मतलब है त्रिविम समावेता फिर दो प्रकार की होती है, ज्यामितीय और ध्रुवण समावेता, जिनका हम बारी बारी से अध्ययन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले देखिए ज्यामितीय समावेता। देखिए यह समावेता हेट्रोलेप्टिक संकुलों में पाई जाती है जिनमें लिगेंडों की ज्यामितीय व्यवस्थाएं भिन्न भिन्न होती है। देखिए समझने की कोशिश करिए कि यह समावेता हेट्रोलेप्टिक संकुलों में पाई जाती है जिनमें लिगेंडों की ज्यामितीय व्यवस्थाएं क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। ठीक है, संकुल में जब दो समान लिगेंड पास पास होते हैं तो इसे समपक्ष यानी सिस तथा इनकी स्थिति विपरीत होने पर इसे विपक्ष यानी ट्रांस समावयवी कहते हैं। देखिए तो समझने की कोशिश करिए कि किसी भी संकुल में जब दो समान लिगेंड पास पास होते हैं तो उसे बोलते हैं समपक्ष, क्या बोलते हैं, सिस, तथा इनकी स्थिति अगर अलग अलग होती है, विपरीत होती है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, विपक्ष बोलते हैं या ट्रांस बोलते हैं। ठीक है, समझने की कोशिश करिए।
मान लीजिए स्थिति को समझने की कोशिश करिए। देखिए बच्चों, यहाँ पे ये एम क्या है, कोई केंद्रीय धातु परमाणु है, ठीक है, या धातु आयन है। अब मान लीजिए दो समान लिगेंड, देखिए यहाँ पे ये ए ए मैं लिगेंड को बता रही हूँ, ए ए और ये बी बी। देखिए अगर दोनों समान लिगेंड पास पास होते हैं इसे कहते हैं सिस या समपक्ष, ठीक है, समपक्ष। और अगर ये लिगेंड देखिए दूर दूर होते हैं, देखिए समान लिगेंड दूर दूर है तो इसे क्या बोलते हैं हम, ट्रांस या विपक्ष, ट्रांस या विपक्ष, ठीक है। तो ये तो हो गया समपक्ष समावयवी, ये हो गए विपक्ष समावयवी, ठीक है। और ये एक दूसरे के क्या हो गए, ज्यामितीय समावयवी हो गए। क्लियर है? चलिए आगे देखिए, यह समावेता सामान्यतः उपसहसंयोजन संख्या चार तथा छह वाले यौगिकों में पाई जाती है। उपसहसंयोजन संख्या चार वाले संकुलों में दो प्रकार की ज्यामिति हो सकती है। देखिए बच्चों, हमें पता है कि उपसहसंयोजन संख्या चार वाले संकुलों में दो प्रकार की ज्यामिति हो सकती है, एक तो वर्गाकार समतलीय और दूसरी चतुष्फलकीय, ठीक है। चतुष्फलकीय ज्यामिति युक्त यौगिकों में यह समावेता नहीं होती क्योंकि इनमें लिगेंडों की एक दूसरे के सापेक्ष स्थिति समान रहती है। देखिए तो समझने की कोशिश करिए, यानी चतुष्फलकीय ज्यामिति वाले जो यौगिक होते हैं वो ज्यामितीय समावेता प्रदर्शित नहीं करते क्योंकि इनमें लिगेंडों की एक दूसरे के सापेक्ष स्थिति क्या होती है, समान रहती है। क्लियर है? चलिए आगे, उपसहसंयोजन संख्या चार वाले यौगिकों में वर्गाकार समतलीय ज्यामिति यानी डी एस पी टू संकरण होने पर ज्यामितीय समावेता होती है। और देखिए जब डी एस पी टू संकरण होता है यानी जब वर्गाकार समतलीय ज्यामिति होती है तब ज्यामितीय समावेता पाई जाती है। ज्यामितीय समावेता के लिए केंद्रीय धातु से, देखिए समझना भाई केंद्रीय धातु की बात हो रही है, केंद्रीय धातु से न्यूनतम दो भिन्न प्रकार के लिगेंड जुड़े होने चाहिए। देखिए यहाँ पे कंडीशन देखिए बच्चों, भाई ज्यामितीय समावेता के लिए ये जरूरी है कि जो केंद्रीय धातु परमाणु है यानी जो केंद्रीय धातु है उससे न्यूनतम दो भिन्न प्रकार के लिगेंड जुड़े होने चाहिए। और देखिए एम एक्स फोर यानी एम एक्स फोर और एम एक्स थ्री ए, इन दोनों प्रकार के संकुलों में ज्यामितीय समावेता नहीं पाई जाती। देखिए अतः एम एक्स फोर तथा एम एक्स थ्री ए प्रकार के संकुलों में ज्यामितीय समावेता नहीं होती है, क्योंकि देखिए इसमें देखिए इसमें चारों ही लिगेंड समान है और इस वाले संकुलों की बात करें तो इनमें तीन लिगेंड समान है, जबकि ज्यामितीय समावेता के लिए हमने क्या कंडीशन पढ़ी थी कि न्यूनतम दो भिन्न प्रकार के लिगेंड उपस्थित होने चाहिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पे एम, देखिए यहाँ पे एम क्या है, एम तो धातु है, और जो ए और एक्स जो दिखाए गए हैं भाई ए और एक्स जो प्रदर्शित किए गए हैं वो क्या है, एक दंतुर लिगेंड है। क्लियर है? चलिए आगे, अब देखिए बच्चों समझने की कोशिश करिए, एम एक्स टू एल टू देखिए बच्चों तथा M L two X Y प्रकार के संकुलों में यह समावेता होगी। देखिए बच्चों समझने की कोशिश करिए, देखिए देखिए बच्चों ये क्या कह रहा है कि M X two L two, M X two L two तथा M L two X Y प्रकार के जो संकुल होते हैं उनमें ये समावेता पाई जाती है। और देखिए उदाहरण देखिए, अगर हम M X two L two प्रकार के संकुलों की बात करें तो देखिए इसका उदाहरण हो गया पी टी। देखिए संकुल देखिए पी टी यानी प्लेटिनम, एन एच थ्री का होल ट्वाइस यानी एन एच थ्री और ये छोटे ब्रैकेट के बाहर दो सी एल टू, ठीक है। तो आपने देखा यहाँ पे कि दो लिगेंड समान है यानी दो एन एच थ्री और दो सी एल टू है, यानी ये हो गया हमारा M X two L two प्रकार का संकुल। और देखिए इनमें देखिए ज्यामितीय समावयता देखिए, देखिए बीच में तो प्लेटिनम आ गया, भाई इनकी जो आकृति होगी वर्गाकार समतलीय होगी, तो केंद्र में तो देखिए प्लेटिनम हो गया, प्लेटिनम धातु आ गई। ये दोनों समान, देखिए तो समझने की कोशिश करिए, ये दोनों समान प्रकार के लिगेंड अगर पास पास होते हैं इसे कहते हैं सिस यानी समपक्ष, यानी यहाँ N H three N H three, यहाँ सी एल सी एल, तो ये तो हो गया समपक्ष यानी सिस हो गया। इसी तरीके से देखिए इसे अगर हम देखें तो यहाँ पे समान प्रकार के लिगेंड क्या है, दूर दूर है। ऐसे देखिए सी एल सी एल ये भी दूर दूर है, ये हो गया ट्रांस या विपक्ष। क्लियर है। और देखिए इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं, इस डायग्राम से भी हम इसे समझ सकते हैं। देखिए तो समझने की कोशिश करिए, देखिए इसे हम ऐसे बना के भी समझ सकते हैं। देखिए बीच में क्या आ गया, प्लेटिनम आ गया, केंद्रीय धातु परमाणु हो गया। देखिए N H three N H three पास पास है, सी एल सी एल पास पास है, समान लिगेंड पास पास है, ये हो गया समपक्ष समावयव सिस। और ये देखिए इसमें समान लिगेंड दूर दूर है, ये हो गया विपक्ष समावयव ट्रांस। क्लियर है। तो इसे हम इस तरीके से भी बना के समझा सकते हैं। क्लियर है बच्चों। आगे देखिए ऐसे ही देखिए अब हम बात करेंगे M L two X Y, M L two X Y प्रकार के संकुलों की बात करेंगे, यानी जिसमें दो लिगेंड समान है और दो लिगेंड अलग अलग है। और इसके उदाहरण देखिए सी ओ एन एच थ्री का whole twice C L B R, ये इसका क्या हो गया, उदाहरण हो गया। और देखिए यहाँ समझने की कोशिश करिए, इसकी आकृति वर्गाकार समतलीय हो गई, ये देखिए बीच में कोबाल्ट आ गया, ठीक है। अब देखिए दोनों समान लिगेंड अगर पास पास है तो ये हो गया समपक्ष, ठीक है। और अगर दोनों समान लिगेंड दूर दूर है, ये क्या हो गया, विपक्ष हो गया, ट्रांस हो गया। और देखिए इस उदाहरण में देखिए बच्चों समझने की कोशिश करिए भाई, जो ऐसे उदाहरण होते हैं ना, इनमें देखिए अमोनिया के सापेक्ष समपक्ष विपक्ष देखा गया है, यानी कहने का मतलब है कि इस प्रकार के जो उदाहरण होते हैं M L two X Y, उसमें जो दो समान लिगेंड होते हैं उनके सापेक्ष ही समपक्ष और विपक्ष स्थिति को देखा जाता है। तो इस उदाहरण की बात करें तो देखिए इसमें दो एन एच थ्री है और इस एन एच थ्री के सापेक्ष ही समपक्ष और विपक्ष जो समावयवी है उनको देखा गया है। क्लियर है। चलिए आगे अब देखिए एम और ये देखिए ब्रैकेट में क्या है, ए बी टू, यानी इस प्रकार के संकुल भी ज्यामितीय समावेता दर्शाते हैं। और देखिए बच्चों यहाँ पे जो ए बी, जो ए बी हमें जो दिया गया है लिगेंड, ये ए बी लिगेंड क्या है, असमित द्विदंतुर लिगेंड। कैसा लिगेंड है, द्विदंतुर लिगेंड, यानी हमारे कोई भी एम, कोई भी धातु और धातु से अगर कोई द्विदंतुर लिगेंड जुड़ा हुआ है तो देखिए बच्चों इस प्रकार के जो हमारे संकुल होते हैं वो भी क्या प्रदर्शित करते हैं, ज्यामितीय समावेता प्रदर्शित करते हैं। और देखिए इसके उदाहरण को समझने की कोशिश करिए, उदाहरण से इसे हम समझ सकते हैं। देखिए ये क्या है संकुल, देखिए पीटी यानी प्लेटिनम है और इसे देखिए ग्लाइसिनेट जो लिगेंड है वो जुड़ा हुआ है और कितने हैं, दो, यानी इसके दो अणु हैं, यानी पीटी ब्रैकेट में जी एल वाई टू, और ये हमारा क्या हो गया, संकुल हो गया। इस संकुल का नाम है बिस ग्लाइसिनेटो प्लेटिनम सेकेंड। और देखिए जब हम इसकी संरचना बनाएंगे, देखिए इसकी संरचना देखिए तो देखिए ये तो हो गया समपक्ष, यानी देखिए इस साइड से भी ये एन एच टू की तरफ से जुड़ा हुआ है और इस साइड भी ये एन एच टू की तरफ से जुड़ा हुआ है। इस तरफ से देखिए प्लेटिनम इस तरफ से ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है और उधर भी ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये स्थिति तो होती है इनकी समपक्ष। और देखिए इसको अगर देखें प्लेटिनम को, इस विपक्ष स्थिति को देखें तो देखिए प्लेटिनम के इधर से तो जुड़ा हुआ है ये एन एच टू की तरफ से और इधर से भी जुड़ा हुआ है ये एन एच टू की तरफ से, ठीक है। तो ये स्थिति क्या होती है, विपक्ष स्थिति होती है। क्लियर है? चलिए आगे इसी तरीके से देखिए संकुल M A B X Y P T N H three P Y N H two O H N O two और ये देखिए प्लस। देखिए बच्चों समझिए भाई इस प्रकार के संकुल की बात हो रही है, M A B X Y, इस प्रकार के संकुलों की बात हो रही है जिनमें चारों ही लिगेंड क्या होते हैं, अलग अलग। तो देखिए इसका उदाहरण, ये इसका उदाहरण है। देखिए बच्चों उदाहरण को मैं यहाँ लिख रही हूँ एक साथ, ये है P T N H three P Y N H two O H N O two. देखिए बच्चों एक साथ लिख रही हूँ, यहाँ एक साथ नहीं आया ये, और ये प्लस, ये है पूरा एक साथ है ये संकुल जिसमें कि क्या है, चारों ही लिगेंड अलग अलग है। तो देखिए ये ज्यामितीय समावेता का एक विशेष उदाहरण है। और देखिए समझने की कोशिश करिए, जो इस प्रकार के संकुल होते हैं ना उनमें तीन ज्यामितीय समावयता पाई जाती है, यानी तीन प्रकार से इनके ज्यामितीय समावयव होते हैं। और देखिए ये तीनों प्रकार से हम इस तरीके से प्रदर्शित कर सकते हैं। तो बीच में तो देखिए ये क्या है, ये एम तो क्या है, धातु परमाणु है। और देखिए एक बार देखिए A B, A B X Y, ठीक है, यानी ए बी पास पास है। एक बार देखिए ए एक्स बी वाई, जब ए और एक्स पास पास है, ए एक्स और ए वाई, ठीक है। और इसमें भी देखिए ए बी और ए वाई पास पास है। और इसकी बात करें तो ए बी और ए एक्स पास पास है, यानी इस प्रकार से इसमें तीन ये ज्यामितीय समावयवी बनते हैं। क्लियर है? आगे अब देखिए मुख्यतः M L four X two, M A four X Y तथा M A three X three, यानी इस प्रकार के अष्टफलकीय संकुल ज्यामितीय समावेता दर्शाते हैं। देखिए जो समझने की कोशिश करिए, M L four X two का मतलब है चार लिगेंड समान और दो लिगेंड समान, ठीक है। M A four X Y का मतलब है चार लिगेंड समान और दो अलग अलग, और M A three X three का मतलब है तीन लिगेंड एक जैसे और तीन लिगेंड एक जैसे। यानी ऐसे जो अष्टफलकीय संकुल होते हैं वो ज्यामितीय समावयता दर्शाते हैं। अब हम इन तीनों प्रकार के उदाहरणों को समझ लेते हैं। तो देखिए बच्चों, समझने की कोशिश करिए। देखिए सबसे पहले उदाहरण देखिए M L four X two प्रकार का। तो देखिए इसका उदाहरण क्या है, संकुल देखिए C O N H three four C L two और इस पूरे पे आवेश क्या है, प्लस है, ठीक है। अब देखिए अष्टफलकीय संकुल है, हम अष्टफलकीय संकुल की बात कर रहे हैं। तो देखिए इसकी ये स्थिति तो होगी समपक्ष, यानी जिसमें क्या होगा, चारों समान प्रकार के लिगेंड पास पास है। देखिए एक दो तीन चार, ये चारों समान प्रकार के लिगेंड पास पास है और ये दो समान प्रकार के लिगेंड पास पास है, तो ये तो हो जाएगा समपक्ष सिस, और इसका रंग होता है बैंगनी नीला। इसी तरीके से देखिए अगर समान प्रकार के लिगेंड दूर दूर है, और ये देखिए ये सी एल सी एल ये भी दूर दूर है, इसे कहते हैं विपक्ष यानी ट्रांस, ये होता है हरे रंग का। क्लियर है? तो आपको ये समझ में आया होगा इस प्रकार का उदाहरण। आगे देखिए, अब देखिए M A three X three प्रकार देखिए, इस प्रकार के संकुलों में एक विशिष्ट प्रकार की ज्यामितीय समावेता होती है, जिसमें जब एक ही प्रकार के तीन निकटवर्ती लिगेंड अष्टफलकीय फलक के कोणों पर स्थित होते हैं तो इसे फलकीय समावयवी यानी एफ ए सी फेक कहते हैं। लेकिन जब ये लिगेंड अष्टफलक के ध्रुव वृत्त पर स्थित होते हैं तो इसे रेखांशिक समावयवी यानी एम ई आर मर कहते हैं। यानी ये होते हैं फलकीय समावयवी यानी फैक और रेखांशिक समावयवी यानी मर के रूप में। तो एफ ए सी फैक यानी फलकीय समावयवी में क्या होते हैं भाई, इसमें तीन जो लिगेंड है भाई, तीन जो लिगेंड है वो निकटवर्ती अष्टफलकीय फलक के कोणों पर होते हैं, लेकिन जब ये लिगेंड अष्टफलक के ध्रुव वृत्त पर होते हैं इसे बोलते हैं मर। ठीक है, देखिए तो देखिए बच्चों उदाहरण देखिए, उदाहरण से आप इसे और अच्छे से समझ सकते हैं। देखिए उदाहरण देखिए इनके, देखिए पहला उदाहरण देखिए C O N H three three N O two three, देखिए ये संकुल हो गया, एक तो ये उदाहरण हो गया। दूसरा उदाहरण देखिए C O N H three three C L three, और तीसरा उदाहरण देखिए R H P Y three C L three, ये इसके तीनों उदाहरण हो गए। ठीक है, और देखिए इस उदाहरण को देखिए, इस उदाहरण से हम इसे समझ सकते हैं। देखिए इसकी संरचना देखिए, ये इसकी फलकीय संरचना हो गई यानी फेक फलकीय समावयवी हो गया, और ये रेखांशिक यानी मर समावयवी हो गया।
देखिए इसमें बीच में देखिए CO कोबाल्ट धातु परमाणु है, और देखिए ये देखिए NO2, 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 देखिए ये तीनों क्या है भाई, जो तीनों समान लिगेंड है वो पास पास हो गए, क्लियर है। और इसमें देखिए NH3, NH3, NH3 यानी अष्टफलक के देखिए कोणों पर है, ये हो गया फेक, और इसे कहते हैं मर, यानी रेखांशिक समावयवी हो गया, ठीक है। इसमें देखिए तीनों अलग अलग है, NO2, NO2 और ये NO2, ठीक है। तो ये दोनों स्थिति आपको समझ में आई होगी। और देखिए बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी जाता है कि फलकीय और रेखांशिक समावयवी क्या होते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए M A A two X two, यानी इस प्रकार के संकुल देखिए, यहाँ ए ए क्या है, सममित द्विदंतुर लिगेंड है जैसे ई एन, ठीक है, और एक्स क्या है यहाँ पे, एक दंतुर लिगेंड है। उदाहरण देखिए, इसके उदाहरण देखिए C O C L two E N two plus, ठीक है, ये उदाहरण हो गया। दूसरा देखिए N I O X two C L two और इस पे पूरे पे आवेश है फोर माइनस, और एक हो गया P T C L two E N two two plus, ये इसके क्या हो गए, उदाहरण हो गए। और देखिए बच्चों यहाँ पे ये देखिए, ये तो इसकी समपक्ष स्थिति हो गई। देखिए स्थितियों को समझने की कोशिश करिए। देखिए ये अगर हमारे द्विदंतुर लिगेंड, देखिए द्विदंतुर लिगेंड अगर पास पास है, देखिए ये तो होगी समपक्ष, और ये अगर एक दूसरे के अपोजिट है, दूर दूर है, ये स्थिति क्या हो गई, विपक्ष हो गई। क्लियर है। चलिए आगे, अब दूसरा देखिए ध्रुवण या प्रकाशिक समावेता। देखिए बच्चों अब हम लोग ध्रुवण या प्रकाशिक समावेता के बारे में बात करेंगे। देखिए यह समावेता असममित अणुओं या संकुलों में पाई जाती है जिनमें सममिति नहीं होती, ठीक है। ये संकुल समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को घुमा देते हैं, अतः इन्हें प्रकाशिक या ध्रुवण समावयवी कहते हैं, ठीक है। ध्रुवण समावयवी एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब होते हैं तथा इन्हें एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं किया जा सकता। देखिए बच्चों समझने की कोशिश करिए भाई, जो ध्रुवण समावयवी होते हैं ये एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब होते हैं, अतः इन्हें एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं किया जा सकता है। क्लियर है। अब देखिए इन्हें प्रतिबिंब रूप या इनेंटियोमर भी कहते हैं। अणु या आयन जो एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं किए जा सकते उन्हें कायरल कहते हैं। कायरल अणु दो प्रकाशिक समावयवियों के रूप में पाया जाता है। एक तो देखिए दक्षिण ध्रुवण घूर्णक यानी डी तथा वाम ध्रुवण घूर्णक। भाई हम लोगों ने पढ़ा भी तो है इसके बारे में कि जो कायरल अणु होता है वो दो प्रकाशिक समावयवियों के रूप में पाया जाता है, एक तो डी रूप में और एक एल रूप में। डी रूप का मतलब है दक्षिण ध्रुवण घूर्णक और एल रूप का मतलब है वाम ध्रुवण घूर्णक के रूप में। क्लियर है। चलिए आगे देखिए, ये समतल ध्रुवित प्रकाश को अलग-अलग दिशा में घुमाते हैं। डी तो दाईं तरफ तथा एल बाईं तरफ। प्रकाशिक समावेता सामान्यतः द्विदंतुर लिगेंड युक्त अष्टफलकीय संकुलों में पाई जाती है, जिनका सामान्य सूत्र देखिए M A A two X two और एम ए ए थ्री होता है। तो देखिए जो समझने की कोशिश करिए कि इन, इन प्रकार के यानी इन दो सूत्रों वाले अष्टफलकीय संकुलों में ही प्रकाशिक समावेता पाई जाती है। तो देखिए आगे देखिए, अब हम सबसे पहले उदाहरण पढ़ेंगे इसका M A A two X two. देखिए ये किसका उदाहरण है, M A A two X two प्रकार के संकुल का उदाहरण है। देखिए ये उदाहरण है P T C L two E N two और इस पूरे पे आवेश है टू प्लस, ठीक है। और देखिए इस अष्टफल के संकुल की यह संरचना हो जाएगी। देखिए बच्चों इस अष्टफल के संकुल की ये क्या है, संरचना है। और देखिए ध्यान से देखिए, इसमें दोनों द्विदंतुर लिगेंड अगर पास पास होते हैं, ये हो गया दक्षिण ध्रुवण घूर्णक और देखिए ये इसका ये क्या हो गया वाम ध्रुवण घूर्णक, और ये एक दूसरे के क्या है दर्पण प्रतिबिंब, ये दर्पण लगा हुआ है, ये एक दूसरे के क्या है दर्पण प्रतिबिंब। और देखिए इसे हम इस तरीके से भी बना सकते हैं। देखिए तो समझने की कोशिश करिए, इनकी संरचना को हम इस तरीके से भी बना सकते हैं। देखिए देखिए ये बीच में तो आ गया प्लेटिनम, ठीक है। बच्चों समझने की कोशिश करिए इसे हम और कैसे बना सकते हैं। ये देखिए एक तो ये द्विदंतुर लिगेंड जुड़ गया, एक ये द्विदंतुर लिगेंड जुड़ गया, और यहाँ Cl और यहाँ Cl, ठीक है। एक तो इस तरीके से हम इसको बना सकते हैं। लीजिए अब इसका दर्पण प्रतिबिंब बनाएंगे। देखिए कैसे बनाएंगे दर्पण प्रतिबिंब। देखिए प्लेटिनम आ गया, ठीक है, यहाँ Cl, इससे जुड़ा हुआ है Cl, ठीक है, एक द्विदंतुर लिगेंड ये जुड़ गया और एक द्विदंतुर लिगेंड ये जुड़ गया। यानी इन दोनों संरचनाओं को दक्षिण ध्रुवण घूर्णक और ये जो वाम ध्रुवण घूर्णक संरचना है इसे हम इस तरीके से भी प्रदर्शित कर सकते हैं। और ये एक दूसरे के क्या हो गए, दर्पण प्रतिबिंब हो गए। ये तो हो गया दक्षिण ध्रुवण घूर्णक और ये हो गया वामावर्ती यानी वाम ध्रुवण घूर्णक। क्लियर है? चलिए आगे देखिए। अब देखिए सी ओ ई एन थ्री और देखिए थ्री प्लस। तो देखिए बच्चों अब हम बात कर रहे हैं एम ए ए थ्री प्रकार के संकुल के बारे में। और देखिए ये इसका क्या है, उदाहरण है। और देखिए इनकी देखिए संरचना देखिए, देखिए ये तो उस, इसका हो गया दक्षिण ध्रुवण घूर्णक और ये देखिए ये क्या हो गया वाम ध्रुवण घूर्णक, और ये इन दोनों की क्या हो गई संरचना। देखिए इसमें क्या है, तीन द्विदंतुर लिगेंड जुड़े हुए हैं। और देखिए बच्चों समझिए इस संरचना को हम इस तरीके से भी बना सकते हैं। देखिए इस अष्टफल के संरचना को हम ऐसे बना सकते हैं, ये कोबाल्ट आ गया और देखिए इससे तीन, देखिए समझने की कोशिश करिए, ये तीन द्विदंतुर लिगेंड जुड़े हुए हैं, ये तीन क्या जुड़े हुए हैं, द्विदंतुर लिगेंड। तो ये तो हो गया दक्षिण ध्रुवण घूर्णक। और ये देखिए दर्पण प्रतिबिंब हम किस तरीके से बनाएंगे इसका, एक तो ये जुड़ गया, एक ये जुड़ गया और एक ये जुड़ गया। ये देखिए ये एक दूसरे के क्या हो गए, दर्पण प्रतिबिंब हो गए। और देखिए ये क्या है, ये आपस में क्या दिखाते हैं, ध्रुवण समावेता या प्रकाशिक समावेता प्रदर्शित करते हैं। ये दक्षिण ध्रुवण घूर्णक है और ये क्या है, वाम ध्रुवण घूर्णक है। और इस प्रकार से देखिए हमारे अष्टफलकीय संकुलों में भी क्या पाई जाती है, ध्रुवण समावेता या प्रकाशिक समावेता पाई जाती है। क्लियर है? तो ये समझ में आया होगा। तो देखिए बच्चों, आज हम लोगों ने उपसहसंयोजन यौगिकों में समावेता के बारे में पढ़ा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो आप संरचना बना बना के इनके समावेता को समझने की कोशिश करिए। और देखिए अब आगे आने वाले वीडियो में हम उपसहसंयोजन यौगिकों में आबंधन के बारे में अध्ययन करेंगे। ठीक है, धन्यवाद।